आम आदमी पार्टी के मुखिया और दिल्ली के मुख्यमंत्री ArvindKejriwal निहायत ही नाटकीय अंदाज में इस बात का ऐलान करते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से दबाव था कि आप हमारे पाले में शामिल हो जाओ, हम आपको फिर परेशान नहीं करेंगे। केजरीवाल कहते हैं कि सवाल ही नहीं पैदा होता। बड़ा सवाल यह कि क्या ArvindKejriwal सच बोल रहे हैं? क्या यह नौटंकी तो नहीं? क्या वाकई ArvindKejriwal की इस बात पर विश्वास किया जा सकता है?
वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुंच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। NewsChakra, खबर की गहराइयों को टटोलता।
मुद्दा यह नहीं कि ArvindKejriwal सही कह रहे हैं या गलत कह रहे हैं। मुद्दा क्या है मैं आपको बताता हूं। मुद्दा यह है कि आज की तारीख में जो भी भाजपा के सामने नहीं झुक रहा है उसके वजूद को खत्म किया जा रहा है, उसे जेल में डाला जा रहा है। अगर मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी के सामने झुकने को तैयार है तो एजेंसीज उनकी सेवा करेंगी, वरना उन्हें जेल में डाल दिया जाएगा। आज मैं आपको ArvindKejriwal का बयान भी सुनाऊंगा और साथ ही झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री HemantSoren जो इस वक्त जेल में हैं, उनके वकील KapilSibbal कुछ अहम मुद्दे उठा रहे हैं, वो भी आपके सामने रखूंगा। मगर सबसे पहले सुनते हैं कि ArvindKejriwal क्या कह रहे हैं आपकी स्क्रीन पर।
ये जो मर्जी षड्यंत्र कर ले हमारे खिलाफ, कुछ नहीं होने वाला। और मैं भी डटा हुआ हूं इनके खिलाफ, मैं भी नहीं झुकने वाला। ये कहते हैं BJP में आ जाओ हम छोड़ देंगे, मैंने कहा बिल्कुल नहीं आऊंगा BJP में, कतई नहीं आऊंगा BJP में। क्यों आ जाए BJP में? नहीं आते BJP में। BJP में चले जाओ तो सारे खून माफ सब। हमने कौन सा गलत काम किया? स्कूल ही तो बनवा रहे हैं, अस्पताल ही तो बनवा रहे हैं, सड़कें ही तो बनवा रहे हैं, पानी का इंतजाम कर रहे हैं, सीवर ही तो ठीक करा रहे हैं, कौन सा गलत काम किया?
याद कीजिए दोस्तों, चंडीगढ़ के मेयर चुनावों में धांधली होती है। यह चुनाव जिसमें आम आदमी पार्टी और Congress एक साथ उतरी थी, कायदे से उन्हें जीत जाना चाहिए था, मगर प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो कि भाजपा के सदस्य भी थे, उन्होंने निहायत ही रहस्यमय तरीके से 8 वोट्स को, ऑपोजिशन के 8 वोट्स को रद्द कर दिया, अवैध करार दे दिया। और उसके बाद से आम आदमी पार्टी भाजपा के खिलाफ प्रदर्शन कर रही है। अगले दिन क्या होता है, पुलिस पहुंच जाती है ArvindKejriwal के घर पर, क्योंकि ArvindKejriwal ने एक आरोप लगाया था कि आम आदमी पार्टी के करीब 7 से 8 विधायकों को भाजपा खरीदने की कोशिश कर रही थी। अब ArvindKejriwal ने यह निहायत ही ड्रामेटिक आरोप लगाया है कि उन्हें भाजपा यह कह रही है कि आप हमारे पाले में शामिल हो जाओ, हम आपको परेशान नहीं करेंगे। जाहिर सी बात है दोस्तों, यह ArvindKejriwal का एक बयान है, मगर आज मैं आपके सामने कुछ तथ्य रखना चाहूंगा। आपकी स्क्रीन पर कुछ चेहरे देखिए। हेमंत बिस्व शर्मा, शुभेंदु अधिकारी, नारायण राणे, अजीत पवार, छगन भुजबल, इन सब में समानता क्या है? इन सब पर जांच एजेंसीज की दबिश थी। ये सब भाजपा में शामिल हो गए। तमाम जो केसेस थे वो चाहे जितने भी गंभीर रहे हों, उड़नछू हो गए। मगर जो जो नहीं झुका उस पर लगातार निशाना साधा गया। कुछ चेहरों पर गौर कीजिए। HemantSoren इस वक्त जेल में है। इसके अलावा मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन, संजय सिंह आम आदमी पार्टी के, इसके अलावा RahulGandhi और SoniaGandhi, दोनों पर दबाव डाला गया था एजेंसीज द्वारा। यह हैं KapilSibbal जो कि HemantSoren के वकील हैं। आज वो सवाल सुप्रीम कोर्ट से भी कर रहे हैं, क्योंकि आप जानते हैं दोस्तों, HemantSoren का मामला, इसे लेकर KapilSibbal सुप्रीम कोर्ट के सामने गए थे, chief justice of India DY Chandrachud के सामने गए थे। उन्होंने कहा था कि यह मामला राजनीतिक प्रतिशोध वाला है, लिहाजा आप उन्हें राहत दीजिए। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? नहीं, हम नहीं सुनने वाले, आप HighCourt चले जाइए। आज KapilSibbal तथ्यों के साथ आपके सामने एक बात रख रहे हैं। वो कह रहे हैं कि ये दोहरे मापदंड क्यों? क्योंकि जब बारी आती है अर्नब गोस्वामी की, जब बारी आती है सरकार के एक पालतू पत्रकार की, तब सुप्रीम कोर्ट के तेवर अलग होते हैं। मगर जब राजनीतिक विरोधियों की बारी आती है तब सुप्रीम कोर्ट के तेवर बदल जाते हैं। KapilSibbal कह रहे हैं कि भाई सुप्रीम कोर्ट हमें बता दे कि हम किस मुद्दे को लेकर आपके सामने आए और किस मुद्दे को लेकर ना आए। सुनिए वो किस तरह से सुप्रीम कोर्ट के इस दोहरे मापदंड की बात कर रहे हैं, सुनते हैं।
अर्नब गोस्वामी के मामले में तुरंत 32 पिटिशन हुई और सुप्रीम कोर्ट ने उसको एडमिट किया और राहत भी दी। बिल्किस याकूब के मामले में भी ऐसा हुआ, विनोद दुआ के मामले में भी ऐसा हुआ। मधु लिमये, मैं पुरानी बात कर रहा हूं, वर्सेस स्टेट ऑफ महाराष्ट्र, वो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने सुना। Kerala Union of Journalists article 32 में आए, उनकी सुनवाई हुई। अमीश देवगन की सुनवाई हुई। Meena versus state of UP, justice Kaul और जस्टिस धूलिया ने सुनवाई की। और सबसे ताजुब की बात यह है कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट आर्टिकल 32 में आए। अब बताइए, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को तो आर्टिकल 32 का राइट है नहीं, वो तो एक मानव अधिकार है जनता को। उन्होंने 32 की पिटीशन फाइल की, वो पेंडिंग है। Enforcement directorate versus state of Kerala एक है और enforcement directorate versus state of Chhattisgarh दूसरी है।
KapilSibbal यह भी कह रहे हैं कि अब अगली बारी ArvindKejriwal की है, उनका जेल जाना तय है, क्योंकि भाजपा के तेवर साफ हैं। हर जगह डबल इंजन की सरकार चले, जहां पर विपक्ष की सरकार हो उसे नेस्तनाबूद कर दिया जाए। क्या कह रहे हैं कपिल, आइए सुनते हैं।
मैं आपको बताता हूं क्या होने वाला है। इसको कोई ताज्जुब की बात नहीं, हमें तो पहले ही मालूम था कि ये देखिए, ये सरकार चाहती है कि कोई भी विपक्ष का मुख्यमंत्री अपने पद पे नहीं बैठे। अब ये ArvindKejriwal के खिलाफ भी करेंगे, वहां पर मुझे मालूम है इनका मकसद यह है कि डबल इंजन सरकार होनी चाहिए, कोई विपक्ष की सरकार होनी ही नहीं चाहिए। डबल इंजन सरकार का तो मतलब यही है ना कि हमारी सरकार दिल्ली में भी और भाजपा की सरकार वहां भी, ये इनका मकसद है। अब होगा क्या, जब हेमंत जी वहां गिरफ्तारी में होंगे तो 10 केस और इनके ऊपर थोप दिए जाएंगे, और सब बनावटी केस हैं, ये भी बनावटी केस है।
KapilSibbal कह रहे हैं कि भाई सुप्रीम कोर्ट हमें बताए ना कि हम किन मुद्दों को लेकर आपके सामने आए। वो कह रहे हैं कि 8.5 एकड़ की जमीन के मामले में, जो कि HemantSoren की है भी नहीं, उस मुद्दे पर उन्हें जेल में भेज दिया गया है। साफ है कि विपक्ष को खत्म कर देना, साफ है 2024 से पहले विपक्ष का सफाया हो जाना, ताकि प्रधानमंत्री NarendraModi को चुनौती देने के लिए कोई भी ना बचे। इस मुद्दे पर KapilSibbal क्या कह रहे हैं, आइए सुनते हैं।
और क्या आरोप क्या है कि 8.5 एकड़ का कोई जमीन है, 2009 में उन्होंने ये जमीन हड़प कर ली, उस जमीन में इनका नामो निशान नहीं है, रेवेन्यू रिकॉर्ड में इनका नामो निशान नहीं है, वो किसी और के कब्जे में है। और बुनियादी जमीन है, वो ट्राइबल लैंड है जो किसी को ट्रांसफर हो ही नहीं सकता, और जो ओरिजिनल ओनर है उनको वापस आज के दिन उनके पास लैंड है। और इन्होंने, हेमंत जी ने ये बताया, ईडी को बता चुके हैं कि 2007 के बाद मैंने कोई एक प्रॉपर्टी खरीदी नहीं, सब कोई संपत्ति ली नहीं 2007 के बाद, मेरे पास कोई संपत्ति है ही नहीं जिसमें जो मैंने खरीदा हो, कुछ लैंड खरीदा हो, घर खरीदा हो 2007 के बाद। 2009 का मामला है और 2024 में गिरफ्तारी हो रही है। और अगर ये बात भी अगर सुप्रीम कोर्ट नहीं सुनेगा तो हम कहां जाएंगे?
यहां तक कि जिस भानु प्रताप के साथ HemantSoren के लिंक पैदा किए जा रहे हैं और जिस आधार पर उन्हें गिरफ्तार किया गया है, HemantSoren की कभी उनसे मुलाकात ही नहीं हुई। दिक्कत क्या है मैं आपको बताता हूं। HemantSoren के ऊपर यह दबाव था कि आप हमारे सामने आकर झुक जाएं, वो नहीं झुके, लिहाजा उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। और ये जो भानु प्रताप की कड़ी है वो बहुत ही रहस्यमय है। एक ऐसा व्यक्ति जिसका खुद का विवादास्पद इतिहास है। इस मुद्दे पर क्या कहना है KapilSibbal का, आइए सुनते हैं।
इस देश में हो क्या रहा है? और कोई ट्रांजैक्शन नहीं भानु प्रताप प्रसाद के साथ, कोई जानकारी नहीं इनकी, हेमंत जी इनको जानते नहीं है, कोई टेलीफोन कॉन्वर्सेशन नहीं, कोई विजिट नहीं। तो किस आधार पे इन्होंने हेमंत जी को गिरफ्तार किया है?
एक बात स्पष्ट है दोस्तों, मामला सिर्फ HemantSoren तक आकर नहीं रुकेगा।
यह मामला अभी और आगे बढ़ने वाला है। मुझे लगता है कि कुछ नेताओं पर इस वक्त दबिश जारी है, जिसमें तेजस्वी यादव हैं, लालू प्रसाद यादव हैं, ArvindKejriwal हैं, RahulGandhi हैं, और अलग अलग तरीकों से उन्हें घेरने की कोशिश की जा रही है। कहीं मानहानि, कहीं भ्रष्टाचार का केस, इस तरह से उन्हें घेरा जा रहा है। मैं बार बार आपसे कहता रहा हूं, अगर किसी का गुनाह साबित होता है तो स्वाभाविक सी बात है उसे जेल में वक्त बिताना पड़ेगा। मगर आपको जेल में इसलिए नहीं डाला जाना चाहिए क्योंकि आप भाजपा के सामने को झुकने को तैयार नहीं हैं, और जो भाजपा के सामने झुकने को तैयार है उसके तमाम मामलों को रफा दफा कर दिया जाता है। मुझे बताइए ना, अजीत पवार ये वो चेहरा है जो आज की तारीख में महाराष्ट्र के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं। इनके बारे में देवेंद्र फडणवीस ने शोले का वो मशहूर डायलॉग लगाया था कि अगर हम सत्ता में आ जाएं तो देवेंद्र फडणवीस जो है वो सबको होश ठिकाने लगा देगा, और अजीत दादा चक्की पीसिंग एंड पीसिंग एंड पीसिंग। शोले तो सुपरहिट थी, मगर आपका डायलॉग देवेंद्र जी निहायत ही सुपर फ्लॉप और घटिया है, क्योंकि यहां पर आपके दोहरे मापदंड साफ तौर पर दिखाई देते हैं। इसीलिए आज की तारीख में एजेंसीज ये जो तमाम हरकतें कर रही है, ये जो तमाम कार्रवाई को अंजाम दे रही है, ये कोई भ्रष्टाचार विरोधी मुहिम नहीं है, ये विपक्ष विरोधी मुहिम है। इसका मकसद साफ है कि 2024 के लोकसभा चुनावों से पहले आधा से ज्यादा विपक्ष जेल में हो, ताकि भाजपा के सामने खड़े होने की कोई सोच भी ना सके। क्या यह लोकतंत्र का संगोल युग है? क्या यह लोकतंत्र का अमृतकाल है? यह सवाल तो किया जाएगा ना। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।